Welcome friend, इस वीडियो में हम बात करेंगे BPSC Project Manager का Indian economic सेक्शन। BPSC ने जो सिलेबस जारी किया है Indian Economy का, उसका चैप्टर वन डिस्कस करने जा रहे हैं, इंट्रोडक्शन टू economics. इसमें पांच कॉन्सेप्ट को मेंशन किया गया है, GDP, GNP, potential GDP, per capita income और परचेजिंग पावर पैरिटी। ये पांचों कॉन्सेप्ट को डिस्कस करेंगे। उसके बाद हम आ, एक नया दूसरा वीडियो बनाएंगे जिसमें हम डिस्कस करेंगे इस पांचों कॉन्सेप्ट पे questions, previous year questions, MCQ। इस दोनों को कंप्लीट कर देने के बाद हमारा ये चैप्टर रेडी हो जाएगा और सारे प्रश्न किए जा सकते हैं, कर लेंगे। GDP का अगर बात किया जाए तो GDP तीन कीवर्ड से बना है, ग्रॉस, डोमेस्टिक और प्रोडक्ट। ग्रॉस का मतलब होता है टोटल सम, डोमेस्टिक का मतलब होता है विद इन द कंट्री, किसी देश के अंदर का, और प्रोडक्ट मतलब जो भी वस्तुएं निर्मित की जा रही है या सर्विसेज दिया जा रहा है उसको हम बोलते हैं प्रोडक्ट। सिंपल टर्म में GDP क्या है कि किसी भी देश के अंदर जितनी भी वस्तुएं निर्मित की जा रही है उसके मॉनेटरी वैल्यू का सम, टोटल मॉनेटरी वैल्यू का सम कितना निकल कर आ रहा है, वही आपका GDP होगा। इसमें ध्यान देना है कि जो भी वस्तुएं निर्मित हो रही है यह फाइनल गुड्स होना चाहिए, इंटरमीडिएट गुड्स की बात नहीं कर किया जा रहा है, ठीक है। और GDP जो कैलकुलेट किया जाता है वह किसी भी पीरियड ऑफ टाइम के लिए कैलकुलेट कर सकते हैं, specific period of time, quarterly basis पे कैलकुलेट कर सकते हैं या ईयरली बेसिस पे कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है। इसमें ध्यान देना है कि किसी भी देश के बाउंड्री के अंदर का भाग कंसीडर तो करते ही करते हैं, इसके अलावा क्या-क्या कंसीडर करते हैं GDP में, मिलिट्री स्टेब्लिशमेंट एक्टिविटी को भी कंसीडर किया जाता है, शिपमेंट्स को, शिप्स को भी कंसीडर किया जाता है। जैसे इंडिया से कोई सामान नाव के द्वारा, शिप्स के द्वारा थाईलैंड पहुंचाया गया, तो जो भी सर्विसेज की दी जा रही है उसको भी कंसीडर किया जाएगा। एयरक्राफ्ट्स को इंडिया से प्लेन के द्वारा अफगानिस्तान ट्रांसपोर्टेशन किया जा रहा है, उसको भी कंसीडर करेंगे। एम्बेसीज को भी कंसीडर करते हैं। इसमें एक और इम्पॉर्टेंट क्या सेक्शन है कि GDP में क्या-क्या चीज़ को कंसीडर नहीं किया जाता है, कभी-कभी इससे भी क्वेश्चन आता है, ठीक है। तो जो डिस्प्यूट वाला रीजन है उसके अंदर जो भी प्रोडक्ट बनेगी उसको कंसीडर नहीं करेंगे। जैसे ये हमारा जम्मू कश्मीर है, इस जम्मू कश्मीर के भाग में पाकिस्तान भी क्लेम करता है, इंडिया का भी है पार्ट है, तो इस रीजन के अंदर जो वस्तु बनेंगे उसको GDP में काउंट नहीं किया जाएगा। कुछ ऐसे भी एरिया होते हैं जहाँ बाउंड्री डिफाइन नहीं होती, जैसे ही आपका समुद्र है, समुद्र में कुछ ऐसे भी रीजन होते हैं जहाँ डिफाइन नहीं रहता है कि किस कंट्री का एडमिनिस्ट्रेटिव एरिया और कहाँ क्या है नहीं है, तो उस वाले पार्ट को भी हम GDP में कंसीडर नहीं करेंगे। उसके अलावा तीसरा इंपॉर्टेंट है कि किसी भी देश के अंदर, जैसे इंडिया के अंदर जो भी लॉ है उसके विरुद्ध कोई कार्य हो रही है या वस्तुएं निर्मित की जा रही है या सर्विसेज प्रोड्यूस की जा रही है, उसको कंसीडर नहीं करेंगे। जैसे यहाँ इंडिया में गैम्बलिंग, गैम्बलिंग इलीगल है, राइट। तो गैम्बलिंग से जो भी फाइनेंशियल एक्टिविटी हो रही है या फिर सर्विसेज दी जा रही है उसको कंसीडर नहीं किया जा सकता है। गैम्बलिंग हो गया और जो भी इलीगल एक्टिविटी हो रहे हैं, ठीक है, स्मगलिंग हो गया, ये सब चीज़ को GDP में काउंट नहीं किया जाता। चलिए बात करते हैं GDP कैलकुलेट कौन करता है। तो GDP को गलेट कैलकुलेट करता है सीएसओ। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इंडिया की GDP की बात किया जाए तो करंट प्राइस पर 2019 में इंडिया का GDP था 2.87 लाख करोड़। यह आपको यूएसडी में है, रुपीज़ में नहीं है, ठीक है। तो 2.87, 2.87 लाख करोड़ यूएसडी मतलब 2.6 और 7 ट्रिलियन यूएसडी के आसपास होगा। बिहार की GDP की बात किया जाए तो बिहार का स्टेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट जो है जीएसडीपी, ये आपको छः लाख ग्यारह हज़ार आठ सौ चार करोड़ था। ये आपको करंट प्राइस की बात कर रहे हैं। 2019-20 में करंट प्राइस पे जो जीएसडीपी बिहार का था छः लाख ग्यारह हज़ार आठ सौ चार करोड़ बात की। वही कांस्टेंट प्राइस की बात किया जाए तो कांस्टेंट प्राइस पर था चार लाख चौदह हज़ार नौ सौ सत्तर सतहत्तर करोड़ रुपीस उन्नीस बीस सेशन में। अब ये कांस्टेंट प्राइस क्या होता है और करंट प्राइस क्या होता है? तो करंट प्राइस की बात किया जाए तो करंट प्राइस का मतलब होता है कि किसी भी फाइनेंशियल ईयर में, जैसे 19-20 की बात किया जाए तो 19-20 ईयर में जो वस्तु का प्राइस था उसके अकॉर्डिंग, और कांस्टेंट प्राइस की बात किया जाए तो कांस्टेंट प्राइस एक बेस ईयर सेलेक्ट करते हैं, जैसे 2011-12 बेस ईयर लिया गया है। इस बेस ईयर में उस वस्तु का क्या प्राइस रहा होगा उसके अकॉर्डिंग हम लोग अगर GDP कैलकुलेट करते हैं तो आपका कांस्टेंट प्राइस GDP कहलाता है, ठीक है। आगे भी इसका हम डिस्कस करेंगे, कोई बात नहीं है। अब बात किया जाए कि GDP कंट्रीब्यूशन में, तो मेनली इंडिया का कंट्रीब्यूशन GDP में वो तीन सेक्टर दिया जाता है, करता है, एग्रीकल्चर, इंडस्ट्री और सर्विस सेक्टर। सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूशन GDP में सर्विस सेक्टर का होता है, अप्रॉक्स 55 टू 60 परसेंट रहता है और ये ऑलवेज इंक्रीजिंग रहेगा। सर्विस सेक्टर हमेशा पॉजिटिव ही रहेगा, हर साल बढ़ता ही रहेगा, घटता नहीं है, ठीक है। जबकि एग्रीकल्चर और इंडस्ट्री में फ्लक्चुएशन अप डाउन हो सकती है, but service sector is the only sector which is always increasing, right. इसके बात करते हैं एम्प्लॉयमेंट, तो इस सारे में सबसे ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट जो देती है वो नंबर ऑफ एम्प्लॉय जो सबसे ज़्यादा काम करते हैं वो एग्रीकल्चर में सेक्टर बात करते हैं, ठीक है। GDP को मेज़र करने के लिए कि GDP का ग्रोथ रेट कैसा है, economy कैसा ग्रो कर रहा है नहीं कर रहा है, तो एक GDP ग्रोथ रेट नाम का टर्म है, GDP ग्रोथ रेट। तो GDP ग्रोथ रेट इंडिकेट करता है कि किसी भी देश का economy कैसा ग्रो कर रहा है या कॉन्ट्रास्ट कर रहा है। मतलब कि economy अगर बढ़ रहा है और एक्सपेंशन हो रही है, न्यू जॉब क्रिएशन हो रहा है, न्यू इन्वेस्टमेंट हो रहे हैं, न्यू प्रोडक्ट बन रहे हैं, ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्ट बन रही है, तो उस कंडीशन में GDP ग्रोथ रेट पॉजिटिव आएगा। क्योंकि जब बढ़ रहा है, ज़्यादा प्रोडक्ट बन रहा है, तो ऑब्वियसली नेट वैल्यू जो है ऑलवेज इंक्रीजिंग रहेगा, तो ग्रोथ रेट पॉजिटिव। अगर GDP growth rate indicate growth rate negative है, वो इंडिकेट करता है कि देश में प्रोडक्ट की डिमांड कम गई है, वस्तुएं कम बन रही है। अब यह में भी हो सकता है जॉब लॉस के कारण, हो सकता है रिसेशन का दौर चल रहा हो, लेस इन्वेस्टमेंट हो रही है, तो इस कंडीशंस में GDP ग्रोथ रेट निगेटिव हो जाता है। ठीक है, अब इंडिया का GDP की बात किया जाए तो इंडिया का सॉरी इंडिया का ग्रोथ रेट की बात किया जाए तो इंडिया का ग्रोथ रेट एस्टिमेट किया गया है, एडवांस एस्टिमेट किया गया है एनएसओ के द्वारा कि minus seven point seven percent रहेगा फाइनेंशियल ईयर ट्वेंटी वन में। वही बिहार की ग्रोथ रेट की बात किया जाए तो बिहार का ग्रोथ रेट दो हज़ार उन्नीस बीस सेशन में ग्यारह दस दशमलव पाँच प्रतिशत का ग्रोथ रेट था। मतलब पिछले पिछले साल के GDP के अकॉर्डिंग 2019-20 में GDP का 10.5 परसेंट इम्प्रूवमेंट हुआ, यह कह सकते हैं। आगे बात करते हैं GDP कंपोनेंट में, तो जो मेन GDP का जो ग्रोथ रेट इंक्रीज करता है या ड्राइव करता है वो मेन चार फैक्टर है। ये है कंजम्पशन। अगर ज़्यादा कंजम्पशन होगा, ज़्यादा प्रोडक्ट बनेगा, वो हम कह सकते हैं कि ये ऑब्वियसली ड्राइव करेगा GDP को। उसके बाद business investment, construction, inventory levels और भी जितनी भी कंस्ट्रक्शन, नए नए कंस्ट्रक्शन होगा, सर्विसेज होगी जाएगी, तो वो बिजनेस इन्वेस्टमेंट ज़्यादा होगा तो भी आपको GDP इंक्रीज करेगा। गवर्नमेंट स्पेंडिंग, सोशल सिक्योरिटी में जो भी सरकार खर्च करती है, डिफेंस में डिफेंस स्पेंडिंग जो करती है, मेडिकल बेनिफिट्स के लिए जो भी स्कीम चलाती है, तो उसमें जो खर्च करती है वो आपको भी GDP में GDP के ग्रोथ रेट में इम्प्रूवमेंट लाने के लिए, ड्राइव करने के लिए काफ़ी रिस्पॉन्सिबल होता है। उसके साथ साथ फोर्थ जो है आपको नेट ट्रेड, जैसे इंडिया से जो भी प्रोडक्ट बन रही है हम लोग बाहर एक्सपोर्ट करते हैं, कुछ वस्तु इंपोर्ट करती है, तो इस नेट नेट ट्रेड क्या चल रहा है उसको भी हम आ, कह सकते हैं कि ये ड्राइव करता है GDP को। अगर सिंपल एक बात किया जाए कि गवर्नमेंट गवर्नमेंट अगर स्पेंड कर रही है, कभी कभी रिसेशन हो जाता है तो गवर्नमेंट को खर्च करना पड़ता है ताकि हमारा डिमांड बढ़ जाए और economy जो रिसेशन था वो हमारा वो रिसेशन से हम जा कर के निकल जाएं निकल जाएं। तो इसको गवर्नमेंट कभी कभी economy को पुश करने के लिए, आगे बढ़ाने के लिए गवर्नमेंट एक्स्ट्रा खर्च करती है। जैसे 2020 में जब लॉकडाउन हुआ तो, तो सारे जो भी वर्कर्स थे, जो भी डेली वर्कर्स थे, वो छोड़कर अपने अपने गांव की ओर तरफ चले आए। तो उसमें क्या था कि मनरेगा में सरकार ने एक्स्ट्रा पैसा एलोकेट किया था सिक्सटी फाइव थाउजेंड अप्रॉक्स, ताकि लोगों को मनरेगा में काम दिया जाए और कार्य किया जाए, ताकि वो लोग पैसा उनके पास मिल सके, कमा सके और खर्च किया जा सके। आगे नॉमिनल GDP क्या होता है, तो देखिए GDP में तीन मेजर बेसिक कॉन्सेप्ट आपको समझना पड़ेगा कि नॉमिनल GDP, रियल GDP और Potential GDP, ये तीन जो कीवर्ड हैं क्या होता है। ठीक है, तो नॉमिनल GDP एक सिंपल GDP जो हम बात कर रहे हैं वो नॉमिनल GDP ही बात करते हैं। नॉमिनल GDP मतलब किसी भी फाइनेंशियल में जो भी गुड्स और सर्विसेज प्रोड्यूस करे उसके टोटल आउटपुट का सम आपको नॉमिनल GDP होता है। जनरली हम लोग GDP भी कैलकुलेट करते हैं, ठीक है। इसमें आ, क्या है कि it is not adjusted for inflation, ये इन्फ्लेशन के लिए एडजस्ट नहीं किया जाता है, ठीक है। इसमें एक चीज़ और देखना है कि अगर अगर बात किया जाए कि प्राइस चेंज हो रहा है किसी भी वस्तु का और वस्तु का निर्माण टोटल समय, जैसे इंडिया में सौ सामान बन रहा था, आज प्राइस दस रुपये था, तो आज इस साल दस रुपये है और सौ सामान बन रहा है, तो ten multiplied by hundred that is one thousand हमारा GDP कहलाएगा। अगला साल भी क्या हुआ कि इतना ही सामान बना, ठीक है, और अगला साल सेम सामान, प्राइस भी सेम, तो उस कंडीशन में नॉमिनल GDP क्या रहेगा, सेम रहेगा, ठीक है। बट अगर प्राइस चेंज हो रहा है, प्राइस अगर इस साल दस रुपये था और अगला साल क्या हो गया, प्राइस घट गया, तो नॉमिनल GDP घट जाएगा। अगर प्राइस बात किया जाए कि घट जाने का मतलब इस ईयर के रिस्पेक्ट में घट जाएगा, और अगर प्राइस बढ़ जाता है जस्ट लाइक दस से ग्यारह हो गया, तो ग्यारह multiplied by one hundred that is eleven hundred क्या हो जाएगा GDP. तो अगर सिंपल टर्म बात करें, if price change from one period to the next and then output does not change, then the normal GDP would change even the output remain constant. अगर नंबर ऑफ वस्तु सेम है, प्राइस सेम है, तो ऑब्वियसली नॉर्मल GDP सेम रहेगा। अगर चेंज हो रहा है प्राइस में तो ऑब्वियसली चेंज करेगा, क्योंकि नंबर ऑफ वस्तु, नंबर ऑफ प्रोडक्ट जो है तो सेम है, ठीक है। आगे डिस्कस करते हैं रियल GDP क्या होता है। तो रियल GDP क्या होता है कि टोटल टोटल फाइनल टोटल जो भी वस्तुएं बन रही है उसको एक कम एक बेस ईयर के मान करके हम लोग जब कैलकुलेट करते हैं तो हम उसको रियल GDP कहते हैं, ठीक है। जैसे 2011-12 हमारा एक बेस ईयर है और उस 11-12 के अकॉर्डिंगली हम आज जितनी भी वस्तुएं बन रही है उसका क्या प्राइस रहता 2012 में, उसको हम रियल GDP बोलते हैं। तो इसके लिए एक बेस ईयर सेलेक्ट करते हैं और उसके अकॉर्डिंग हम लोग कैलकुलेट करते हैं। जैसे 2011-12 बेस ईयर कंसीडर किया जा रहा है, ठीक है। तो 2011-12 में जो भी वस्तुओं की प्राइस रही होगी और इस साल जो प्राइस रही होगी ऑब्वियसली ज़्यादा रहेगा क्योंकि इसमें इन्फ्लेशन इंक्लूड किया गया है, ठीक है। बट आज के अकॉर्डिंग जो भी प्राइसेस बन रही है उसको ना कंसिडर करके बेस ईयर को कंसीडर करके हम जब कैलकुलेट करते हैं तो आपका रियल GDP कहलाता है। अगर डिफिनीशन की बात किया जाए तो डिफिनीशन आप देखिए कि real GDP is the total value of all final goods and services that the economy produce during a given financial year accounting for inflation. Accounting for inflation मतलब ये आपको इन्फ्लेशन को भी ध्यान में रखा जाता है, ठीक है। रियल GDP ये समझ में आ गया होगा, ठीक है। अब बात करते हैं Potential GDP. तो Potential GDP वर्ड पोटेंशियल से ही समझ में आ रहा होगा कि पोटेंशियल मतलब कितना पोटेंशियल है GDP का। एक थियोरेटिकल कंसेप्ट है ये, या एस्टिमेट करता है कि किसी भी देश का अगर हम मैक्सिमम लेबर यूटिलाइज करते हैं और मैक्सिमम कैपिटल यूज़ करके जितना भी मैक्सिमम यूटिलाइज, मैक्सिमम मतलब जो भी एज पर रिक्वायरमेंट जो मैक्सिमम यूटिलाइज करेंगे सस्टेनेबल रेट से, उसके अकॉर्डिंगली हम जो मैन्युफैक्चर कर सकते हैं, जो वस्तुएं निर्मित कर सकते हैं, वो GDP जो कैलकुलेट होगा वो आपको Potential GDP कहता है, ठीक है। The rate, the rate that are constant with the steady growth and stable inflation. Okay, so आपको यह Potential GDP समझ में आ गया होगा। अब आते हैं ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट। तो ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट की बात किया जाए तो ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट क्या होता है कि किसी भी, देखिए यहाँ पे वर्ड आ रहा है ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट, मतलब किसी देश के नागरिक के द्वारा, या सिटीजनशिप की बात करिए, किसी देश के नागरिक के द्वारा जितनी भी वस्तुएं निर्मित की जा रही है, ठीक है, उसके वस्तुएं और सर्विसेज के फाइनल प्राइस का सम, ठीक है। जैसे अगर बात किया जाए इंडिया में GDP में इंडियन के साथ साथ फॉरेनर भी रहेंगे और कुछ इंडियन जो बाहर में काम कर रहे होंगे, तो इंडिया का GDP में अगर हम विदेशी इनकम, विदेश वाले लोग जो कमा रहे हैं उसको घटा दें और विदेश में जो इंडियंस कमा रहे हैं उसको हम जोड़ दें, तो आपका ये आ जाएगा GNP. तो देखिए इस GDP में बात किया जाए तो इंडियन तो रहेंगे, चूँकि ये GDP है तो इंडियन वाले रहेंगे और फॉरेनर भी इसमें इंक्लूडेड होंगे क्योंकि ये इंडिया के अंदर वस्तु बनी है, तो यह हम घटाएंगे फॉरेनर वालों को और एक्स्ट्रा जो इंडियन बचे हुए हैं जो विदेश में है उसको हम ऐड कर देंगे, तो ये आपको आएगा GNP, ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट। ये टोटल सिटीजनशिप जो इसमें याद रखना है, सिटीजनशिप एक कीवर्ड है जिसे आपको समझ लेना है सिर्फ इंडियंस के द्वारा। अब GDP की बात किया जाए तो GDP आपको रिलेट करता है ज्योग्राफी संबंधित, ज्योग्राफी रिलेटेड कॉन्सेप्ट है, जबकि GNP जो है वो आपको सिटीजनशिप सेंट्रिक है। ओके, अब GDP plus net factor income from the abroad, अगर GNP निकालना है तो GDP plus net factor income from abroad. Net factor income from abroad मतलब जो विदेशी कमा रहे हैं उसको घटाना है और जो इंडियंस कमा रहे हैं उसको घटाना, घटा जोड़ना है, sorry. Net income from abroad को ऐड करना है और net income from abroad by the foreigner इसको घटाना है।
In closed economy GDP will be greater than GNP and in tax haven area, tax haven मतलब जहाँ टैक्स बहुत कम है, लगभग जीरो या नहीं के बराबर है, in that country GDP will be larger than GNP. Okay, potential GDP हम डिस्कस कर सकते हैं कि किसी भी देश के द्वारा अगर हम मैक्सिमम यूटिलाइज कर सकते हैं तो कितना GDP निकल कर आएगा, Potential GDP. या आपको थियोरेटिकल एस्टिमेट करता है, अगर फुल यूटिलाइज करते हैं रिसोर्सेज का, लेबर का, कैपिटल का, तब कितना GDP आएगा, वो आपको पोटेंशियल कहलाएगा। Per capita income, per capita income क्या करता है कि यह आपको मेज़र करता है कि पर पर्सन कितना इनकम हो रहा है किसी भी देश का या किसी भी ज्योग्राफिकल रीजन का। जैसे अगर हम per capita income की बात कर रहे हैं तो वो निकलेगा टोटल नेट आपको national income, national income total कितना हो रहा है उसको हम डिवाइड करेंगे पॉपुलेशन से तो आपको निकल जाएगा। सो फार्मूला ये है, total income of the country divide by total population of the country. Okay, अब बात करते हैं per capita income current prices पे क्या है इंडिया का। तो per capita income इंडिया का करंट प्राइस पे है एक लाख छब्बीस हज़ार चार सौ छः रुपया इंडिया का अट्ठारह उन्नीस के अकॉर्डिंग था, और उन्नीस बीस के अकॉर्डिंग जो per capita income है वो एक लाख पैंतीस हज़ार पचास रुपये है। वहीं बिहार की बात किया जाए तो बिहार का जो करंट प्राइसेस पे था चौवालीस हज़ार छः सौ बावन रुपये अट्ठारह उन्नीस में, और उन्नीस बीस में per capita income था पचास हज़ार सात सौ पैंतीस रुपये। ठीक है, अब बात करते हैं PCI एट कांस्टेंट प्राइस। ठीक है, करंट प्राइसेस पे बात करते हैं, कांस्टेंट प्राइस पे कैसा था। तो कांस्टेंट प्राइस पर अट्ठारह उन्नीस में जो बिहार का था वो इकतीस हज़ार छः सौ छब्बीस रुपये, और उन्नीस बीस में per capita income जो था आपको कांस्टेंट प्राइस पे चौंतीस हज़ार चार सौ तेरह। इसमें याद रखिए बेस ईयर जो लिया गया है वो ग्यारह बारह लिया गया है। ठीक है, तो अगर इंडिया की बात करें तो ये देखिए इंडिया का है, इस इंडिया में 2019-20 में एक लाख आठ हज़ार छः सौ बाईस छः सौ बीस रुपया था आपको per capita income at constant price. Eleven twelve आपका लिया गया था आपका बेस ईयर, और 2020-21 में जो चूँकि कोरोना था तो बहुत सारे लॉकडाउन हो गए थे और वस्तुएं नहीं बनी थी, तो उस कंडीशन में GDP भी डाउन गया और per capita income भी डाउन गया, तो वो 99,155 था। ठीक है, अब बात करते हैं बेसिक लास्ट कॉन्सेप्ट है आपका micro economics, mic macro micro और मेजो क्या होता है। तो macro economics deals with the entire economy of a given unit in province, nations and the world. Example की बात किया जाए तो ये पूरा नेशनल लेवल पे हम लोग इकोनॉमिक ग्रोथ की बात कर रहे हैं, इन्फ्लेशन की बात कर रहे हैं, ब्रॉड लेवल पे, तो आपको है माइक्रो economics में। अगर हम कंज्यूमर लेवल पे, इंडिविजुअल लेवल पे हम बात करते हैं तो आपका आता है माइक्रो economics में। So micro economics deals with the unit of economic and their behaviour, example consumer behaviour etc. Meso economics, तो जो भी माइक्रो और माइक माइक्रो और मैक्रो इस दोनों के बीच अगर जो भी आएगा उसको हम करते हैं meso economics. Just like economy है, sector of economy like auto sector, defence sector या फिर पर्टिकुलरली IT sector, तो ये आपको आएगा मेजो economics. Thank you. लगभग हम सारे कॉन्सेप्ट डिस्कस कर लिए हैं। Thank you and please consider the subscription. आप सब्सक्राइब कीजिए इस चैनल को अगर आपको ये वीडियो पसंद आया। Thank you.